हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे ओफिशल यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं स्टीम बाइलर से मावा खोवा बनाने का प्लांट दोस्तों, ये विडियो उन लोगों के लिए हाँ जो दूद का बिजनस करते हैं या दूद से किसी प्रकार की मिठाई बनाने का कारे करना चाहते हैं यदि आप भी लगवाना चाहते हैं तो नीचे दिये गए हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं ये प्लांट जीनियस एनरजी क्रिटिकल इनोवेशन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा लगाया गया है इस प्लांट में चार आटोमेटिक वे एक मैन्यूवल दोनों तरह की कडाही लगाई गई है जिनने स्टीम बाइलर से ओन पर इट किया जा रहा है इन कडाहियों को मावा खोवा बनाने के काम में लिया जाता है ये स्टीम से चलने वाली कडाही है इसके लिए स्टीम बाइलर की जरूरत पड़ती है एक ऑन्टोमेटिक कडाही में आप एक बैच में 20 लीटर दूद का मावा 20 मिनट में आसानी से बना सकते है इन कडाहियों में पलटो की सहायता से दूद घूमता रहता है जिससे दूद कडाहियों में नहीं लगता है हमारे पास एक कडाही से लेकर सभी प्रकार के बाइलर भट्टी उपलब्ध है जिनसे आप मावा, खोवा, पनीर, पेठा, रसगुला, बूरा का प्लांट, गुड का प्लांट, कैंडी प्लांट आदी सभी कारे कर सकते हैं इस प्लांट की सहायता से आपका इन्धन और समय दोनों की बचत होगी जिससे आप कम समय और कम कीमत में अधिक उत्पादन कर सकते हैं इससे आपका मुनाफ़ा भी अधिक होगा और आपका बिजनस भी और अधिक बढ़ेगा इस बॉयलर में इन्धन की बचत होती है 100 लीटर दूद का मावा खोवा बनाने में सिर्फ 23 किलो लकड़ी लगेगी बॉयलर लकड़ी गैस या टूढ़ी के गिट्टी ओनिल या सोलर से चला सकते बॉयलर सभी उधोगों में लगा सकते हैं जहां हीट व स्टीम की की आवश्रक्ता होती है यदि आप डेरी दुग्ध उधोग से जुड़े हुए हैं या दूद से मिठाई बनाने का बिजनस करना चाहते हैं या आपको अपने उत्पाद के प्रड़क्शन हेतू किसी भी प्रकार के स्टीम बॉयलर वा कडाहियों की आवश्रक्ता है तो हमसे संपर्क करें हमारी और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो वीडियो को लाइक करें और उन लोगों के पास शेयर करें जो इस बिजनस से जुड़े हुए हैं या ऐसा बिजनस करना चाहते हैं आप भी लगवाना चाहते हैं तो नीचे दी गए जानकारी पर संपर्क करें धन्यवाद